Guys welcome to this channel. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक dictionary app using H T M L, C S S and JavaScript. आपने आज तक बहुत सारी डिक्शनरीज या और डिक्शनरी ऐप ऑनलाइन भी यूज़ करी होंगी, लेकिन आज हम खुद की एक डिक्शनरी ऐप डिज़ाइन करने वाले हैं फ्रॉम scratch. ठीक है, देखिए आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये एक इनपुट है जहाँ पर हमें एक वर्ड एंटर करना है और सर्च करना है। ये उस वर्ड की हमें इन्फॉर्मेशन दे देगा। देखिए मैंने कोडिंग सर्च करा, ये फेच कर रहा है डेटा और ये डेटा आ गया। देखिए वर्ड है, ये वर्ब है, मीनिंग्स, एग्जाम्पल्स, एंटोनिम्स नहीं है तो इसने लिख दिया नॉट फाउंड। अब दूसरा वर्ड सर्च करके देखते हैं, क्रिएट। ठीक है, ये देखिए अब इसके एंटोनिम्स थे, यहाँ पर एक लिस्ट में सारे एंटोनिम्स आ गए। अब मैं रीड मोर बटन पे क्लिक करती हूँ, देखिए तो हम एक नए पेज पे आ गए। इस पेज में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप उस वर्ड के बारे में और ज़्यादा डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। ठीक है, सो ये देखिए अब एक काम करते हैं, चेक करते हैं सबसे पहले कि हमारी ये डिक्शनरी ऐप रिस्पॉन्सिव है या नहीं। सो ये देखिए मैं इसे और छोटा करती हूँ। देखिए ये हमारी डिक्शनरी ऐप फुल्ली रिस्पॉन्सिव है, फुल्ली। आप इसे किसी भी डिवाइस में यूज़ कर सकते हैं, किसी भी डिवाइस में एक्सेस करते हैं। देखिए इसका सर्च बार वर्ड पहले हॉरिजॉन्टली अलाइन था, अब वर्टिकली अलाइन हो गया। कितना सही लग रहा है। ये हमारी अलग अलग फ़ोन्स में, ये देखिए आईपैड में कितनी बढ़िया लग रही है हमारी साइट। ठीक है, कितनी मस्त लग रही है। सो, आज हम इसे scratch से डिज़ाइन करेंगे और देखेंगे कि हम डिक्शनरी ऐप कैसे बनाते हैं। हम इसमें एक एपीआई का यूज़ करने वाले हैं और अगर आपने अभी तक कोई एपीआई प्रोजेक्ट नहीं बनाया है तो ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखी है Weather App, वो भी हमने एपीआई का यूज़ करके बनाई थी, आप उसे भी देख सकते हैं। और आज हम इसको भी एक एपीआई का यूज़ करके बनाने वाले हैं। ठीक है, सो चलते हैं अपने कोड एडिटर पे। मैं कोड एडिटर में यूज़ करती हूँ V S code. V S code open कर लेती हूँ और अपनी कोडिंग स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने वी एस कोड में आ गई हूँ। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक फोल्डर बना रखा है डिक्शनरी ऐप के नाम से, इसी में मैं अपनी फाइल्स बनाने वाली हूँ H T M L, C S S and JavaScript के लिए। ये आ गई हमारी H T M L file और ये आ गई स्टाइल डॉट सी एस एस मेरी सी एस एस के लिए और स्क्रिप्ट डॉट जे एस हमारी JavaScript फाइल। ये तीनों फाइल आ चुकी है। अपनी H T M L file open करते हैं, ये आ गया हमारा बॉयलर प्लेट कोड। ठीक है, अपना टाइटल दे देते हैं। टाइटल क्या देंगे, टाइटल मैं दूंगी डिक्शनरी ऐप और लिख देते हैं JavaScript प्रोजेक्ट। ठीक है, ये एक मिनी JavaScript प्रोजेक्ट ही है। आप इसमें बहुत सारे फीचर्स ऐड करके इसे बहुत अच्छे से अच्छा बना सकते हैं। ठीक है, सो, ये देखिए अब आपको कोड भी शो होता रहेगा और डिज़ाइन भी। सबसे पहले मैं इसके अंदर लूँगी एक हेडर, क्योंकि मैंने एक हेडर भी बनाया था और एक फुटर। तो सबसे पहले एक हेडर लेंगे, header tag not class, header tag. उसके अंदर मैं एक लूँगी nav टैग और इसी के अंदर मैं लूँगी एक H one tag. H one tag के अंदर मुझे लिखना है डिक्शनरी ऐप, ठीक है। तो मैं उसे करली ब्रेसेस में लिख दूँगी और देखिए एंटर करते ही मेरा पूरा हेडर nav और उसके अंदर एच वन आ गया। ये एमिट का शॉर्टकट था, ठीक है। अब एक लेते हैं मेन, ये सिमेंटिक टैग है, अगर आपने पढ़े होंगे सिमेंटिक टैग्स HTML में, ठीक है। मेन के अंदर लेंगे एक फॉर्म और उसके अंदर लेंगे एक इनपुट, एक इनपुट लिया और एक बटन लेंगे, सर्च बटन, जिसमें हम अपना सर्च कर कर डेटा लाएंगे, ठीक है। सो देखिए ये भी एमिट का शॉर्टकट ही था। आप अगर एमिट की शॉर्टकट्स यूज़ करते हैं ना तो आपके लिए कोड करना बहुत ही आसान हो जाता है, बहुत ही ईजी। मैं मोस्टली बताती रहती हूँ आपको शॉर्टकट्स, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हमारे इनपुट में एक प्लेस होल्डर भी यूज़ करते हैं और आप चाहे तो लेबल भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं प्लेस होल्डर यूज़ कर रही हूँ बस। यहाँ पर लिखते हैं एंटर वर्ड और वर्ड रैप कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको कोड भी शो हो रहा है पूरा। अब यहाँ पर हमारा ये आ गया। अब इसके बाद हम बनाते हैं सिर्फ फुटर, इसको तो बटन को नाम दे देते हैं सर्च, ठीक है। ये देखिए सर्च लिखा आ गया यहाँ पर, ये हमारा मेन हो गया। अब एक काम करते हैं, एक बनाते हैं हम रिजल्ट, हाँ रिजल्ट बनाते हैं, क्योंकि हमें अपना रिजल्ट भी तो स्टोर कराना है, तो हम इसी रिजल्ट में अपनी सारी इन्फॉर्मेशन जो भी एपीआई से लाएंगे वो इसमें ही शो करवाएंगे, ठीक है। अब एक फुटर बना लेते हैं। फुटर लूँगी मैं सिमेंटिक टैग फुटर, और इसके अंदर मैं एक पी टैग ले रही हूँ और पी टैग के अंदर लिख लेते हैं हम, मैं रैंडम ही लिख रही हूँ, एंड कॉपी। ये देखिए ये होता है, ये जो आप देखते होंगे ना कॉपीराइट का साइन, तो ये ऐसे आता है, ठीक है। और लिख देती हूँ मैं चैनल का नाम, जस्ट ऐसे ही लिख रही हूँ मैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं क्योंकि ये कोई वैसा तो है नहीं ऑफिशियल फुटर, इसलिए, ठीक है। तो मैंने लिख दिया कॉपीराइट Code Traversal 23 और 24, ठीक है। सो ये हमारी पूरी जा एच टी एम एल इतनी है, बहुत ज़्यादा H T M L code था ही नहीं हमारा। अब ये हमारी स्टाइल शीट लिंक कर ली हमने सी एस एस, और अपनी सी एस एस में चलते हैं। सबसे पहले सी एस एस में आपको मैंने हमेशा हर वीडियो में बताया, सबसे पहले सारे एलिमेंट्स की मार्जिन और पैडिंग ज़ीरो कर लीजिए। ये देखिए मैं यहाँ से मार्जिन चली गई, यहाँ से पैडिंग भी चली गई, ठीक है। और बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, ये डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग होती है जो आप स्टार्टिंग में ही कर लें तो बेटर होता है। मैं स्टार्टिंग में ही कर लेती हूँ, ठीक है। अब बॉडी लेते हैं। बॉडी में मैं फ़ॉन्ट फैमिली यूज़ करूँगी, फ़ॉन्ट फैमिली एरियल ये वाली यूज़ कर रही हूँ मैं आज, ठीक है। अगर आप चाहते हैं फ़ॉन्ट फैमिली को आप ऊपर सारे एलिमेंट्स जहाँ पे आपने मार्जिन पैडिंग यूज़ करी है वहाँ पे भी दे सकते हैं, ठीक है। मैं सिर्फ एरियल यूज़ कर रही हूँ, अगर एरियल ना मिले तो ये सेंस सेरिफ पे फॉल बैक कर जाएगा, ठीक है।
और इसको बैकग्राउंड कलर देते हैं, एक लाइट सा कलर, ठीक है। यहाँ पर भी मैंने हेक्स कोड यूज़ करा है, आप भी हेक्स कोड या आर जी बी वैल्यू यूज़ कीजिएगा instead of any name like white, black, इन सब की जगह, ठीक है। आ, ये हमारी बॉडी हो गई। अब एक काम करते हैं, अपने हेडर को स्टाइल करते हैं। ये जिस पर डिक्शनरी ऐप लिखा है ना, ये इस हेडर को सबसे पहले इसे बैकग्राउंड देते हैं। बैकग्राउंड से पता चलेगा कि हाँ भाई हमारा ये हेडर है बढ़िया सा। इसके लिए भी एक काम करते हैं, मैं आपको इंट्रोड्यूस कराती हूँ सी एस एस वेरिएबल से। सो आप ऊपर ही सबसे पहले लिखेंगे एक बार रूट, ठीक है, और इसके अंदर आप अपने सारे वेरिएबल्स लिख सकते हैं सी एस एस के, और उन्हें नीचे अपनी स्टाइल शीट में यूज़ कर सकते हैं। तो वेरिएबल लिखने के लिए आपको दो हाइफन यूज़ करने हैं और अपने वेरिएबल का नाम। मैं यहाँ पर लिख रही हूँ हेडर कलर, क्योंकि मैं इसे कलर देने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पर अपना हेडर कलर वेरिएबल बनाया और उसमें जो भी कलर की वैल्यू है वो लिख दी, ठीक है। ये आ गया। अब इस वेरिएबल को नीचे हम एक्सेस कैसे करेंगे? सबसे पहले मैं जिस भी प्रॉपर्टी में मुझे ये वेरिएबल चाहिए, मैं लिखूँगी वेर और मेरे को वेरिएबल शो हो जाएगा। ये देखिए, ये वेरिएबल यहाँ पर अप्लाई हो गया, ठीक है। एक काम करते हैं, बैकग्राउंड कलर को भी वेरिएबल ही बना लेते हैं और फिर उसमें वैर कीवर्ड का यूज़ करके पास करेंगे। ये बी सी जी कलर में वेरिएबल का नाम दिया, आप कुछ भी दे सकते हैं वेरिएबल का नाम जो भी आप चाहें, ठीक है। तो लेकिन नाम आप हमेशा ऐसे दीजिएगा जिससे आपको पता चले हाँ भाई ये वेरिएबल इस चीज़ के लिए यूज़ हो रहा है। वो एक अच्छी प्रैक्टिस होती है, ठीक है। एक काम करते हैं, इसे पैडिंग भी, पैडिंग वेरिएबल भी बना लेते हैं। हम अपने हेडर में पैडिंग देंगे, वो भी यहीं से पास करेंगे। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ कलर्स वेरिएबल्स बना सकते हैं। ये आ गया पैडिंग और यहाँ पे लिखते हैं पैडिंग और इस वेरिएबल को लिखेंगे वी ए आर वेर। देखिए मेरे सारे जितने भी वेरिएबल्स थे वो शो हो गए। ये देखिए पैडिंग भी हमारी अप्लाई हो गई, ठीक है। अब इसे एक कलर देते हैं। कलर के लिए भी मैं एक वेरिएबल ही बना रही हूँ फिर से, टेक्स्ट कलर, और इसको वाइट कलर दे देते हैं। आप चाहें तो किसी भी चीज़ के लिए वेरिएबल्स बना सकते हैं। और वेरिएबल्स मैंने आप, आपको एक QR कोड जो बनवान, बनाना सिखाया था उस वीडियो में भी मैंने आपको वेरिएबल्स बहुत अच्छे से समझाए थे, ठीक है। तो ये देखिए हमारा कलर आ चुका है। अब इसको विड्थ दे देती हूँ मैं हंड्रेड व्यू विड्थ, जिससे ये पूरी विड्थ ले लेगा हमेशा, ठीक है। हमेशा पूरी स्क्रीन के अकॉर्डिंग हंड्रेड व्यू विड्थ लिए ले करेगा। एक काम करते हैं, इसे बॉडी में ही रखते हैं, हाँ, जिससे पूरी बॉडी हमारी हंड्रेड व्यू विड्थ ले लेगी। और अब एक काम करते हैं, हेडर के एच वन को, ये बहुत छोटा है इसका फ़ॉन्ट साइज़, सबसे पहले इसका फ़ॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ करते हैं। ये बहुत ही छोटा लग रहा है क्योंकि मुझे, इसको मैं थर्टी सिक्स पिक्सल दे रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे रैम भी यूज़ कर सकते हैं, परसेंटेज भी यूज़ कर सकते हैं, आप जो भी यूनिट चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये हमारी पूरी ऐप है।
ठीक है, अभी मैं आपको बाद में पूरी बनने के बाद पूरी स्क्रीन पे भी शो कर दूँगी एक बार। ठीक है, अब आते हैं अपने मेन को, मेन सेक्शन जिसमें हमारा ये है पूरा वर्ड, ये इनपुट बॉक्स, बटन और हमारा रिजल्ट जो था उसको स्टाइल करेंगे। तो मेन जो है देखिए ये जो Code Traversal है, मैं चाहती हूँ इसको ना ये नीचे आ जाए बिल्कुल। तो मैं एक काम करती हूँ, अपनी मेन सेक्शन को एक हाइट दे देती हूँ। देखिए eight to eighty V H देते ही ये हमारा नीचे आ गया। ठीक है, और इसे अभी मैं इसे नॉर्मली दे रही हूँ, बाकी उसे स्टाइल करने के बाद इसकी हाइट को चेंज कर लेंगे। देखिए पैडिंग दे दी, पैडिंग मैंने ऊपर ही वेरिएबल बनाया था वही यहाँ पे भी पास कर दिया, हमने हेडर में भी वही पास करा था। अब अपने फॉर्म को स्टाइल कर लेते हैं और मैं यहाँ लिख देती हूँ मेन फॉर्म, मेन के अंदर है ना ये फॉर्म हमारा क्योंकि, और इसके डिस्प्ले करेंगे फ्लेक्स। ठीक है, क्योंकि मैं इसे, मुझे इसे सेंटर में लाना है इसलिए मैं इसके डिस्प्ले फ्लेक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो ग्रिड का भी यूज़ कर सकते हैं। जस्टिफाई कंटेंट करेंगे सेंटर, ये हॉरिजॉन्टली अलाइन हो गया जस्टिफाई कंटेंट से। अब फॉर्म के इनपुट को स्टाइल करते हैं जिसमें, जिसका टाइप हमारा टेक्स्ट है। ठीक है, जिसमें ये एंटर वर्ड लिखा है ना, इसको स्टाइल करते हैं। इसकी मैं फ्लेक्स ग्रो दे दूँगी वन। देखिए मैं इसकी फ्लेक्स ग्रो वन क्यों दे रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ ये सारी जगह ले ले और बाकी बची हुई जगह सिर्फ हमारे बटन को मिले। ये देखिए हमारी अगर स्क्रीन देखिए कितनी बड़ी हो गई तो हमारा ये पूरी जगह ले रहा है, लेकिन मैं चाहती हूँ अब ये सेंटर में आए बिल्कुल। ठीक है, तो मैं इसकी एक मैक्स विड्थ, मतलब थोड़ी कम विड्थ ले, तो मैं इसकी एक मैक्स विड्थ सेट कर देती हूँ। हमारी ये जो मेन है ना, इसमें एक मैक्स विड्थ सेट कर देंगे तो ये उससे ज़्यादा विड्थ लेगा ही नहीं। अभी इसने पूरी हंड्रेड परसेंट विड्थ ले लिया है। देखिए मैंने एट हंड्रेड पिक्सल इसकी मैक्स विड्थ दे दी है और इसे मार्जिन भी दे दूँगी मैं, मार्जिन लेफ्ट राइट और टॉप बॉटम से ज़ीरो और लेफ्ट राइट से ऑटो, जिससे सेंटर में आ जाए। देखिए सेंटर में आ गया है और इसने मैक्स विड्थ ले ली है। अब ये एट हंड्रेड पिक्सल से ज़्यादा विड्थ नहीं लेगा। ठीक है, अब एक काम करते हैं, हमारा ये तो हो चुका है। अब हमारे फॉर्म के टेक्स्ट को और बटन दोनों को स्टाइल करते हैं। दोनों को कुछ ऐसी स्टाइलिंग है जो मैं सेम देना चाहती हूँ, इसीलिए दोनों को एक साथ सेलेक्ट कर रही हूँ। ठीक है, एक बार सेलेक्ट करा हमने फॉर्म इनपुट जिसका टाइप टेक्स्ट है और एक बार बटन जिसका टाइप सबमिट है। तो ये दोनों जो भी स्टाइलिंग मैं यहाँ लिखूँगी दोनों में अप्लाई हो जाएगी, हमारे इनपुट में भी और हमारे बटन में भी। ठीक है, बॉर्डर कर देंगे नन इनका, मैं नहीं चाहती इन पर कोई बॉर्डर हो। और फॉन्ट साइज इनका मैं कर दूँगी सिक्सटीन पिक्सल, थोड़ा सा बड़ा करेंगे, बहुत छोटे हैं क्योंकि भी। ये देखिए सही लग रहा है। अब फॉन्ट वेट दे देती हूँ मैं फाइव हंड्रेड, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देखिए फाइव हंड्रेड। आप चाहें तो यहाँ बोल्ड या बोल्डर भी लिख सकते हैं, बट अच्छी प्रैक्टिस होती है कि आप वैल्यू यूज़ कीजिए, मैं वो यूज़ करती हूँ। अब बॉर्डर रेडियस देते हैं, बॉर्डर रेडियस के लिए भी अपना वेरिएबल बना लेते हैं। मैं आपको रैंडमली इसे वेरिएबल बना के दिखा रही हूँ कि आपको बताओ कि ऐसा नहीं सिर्फ कलर्स के लिए वेरिएबल यूज़ होते हैं, वेरिएबल आप किसी भी चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब चाहे तो बहुत सारे तो मैं जो भी नॉर्मली यूज़ करूँगी मेनली वही वेरिएबल्स ज़्यादातर बना रही हूँ। ये देखिए बॉर्डर रेडियस यहाँ पे भी बना लिया और यहाँ अप्लाई हो गई। बाद में भी हम इस बॉर्डर रेडियस को यूज़ कर सकते हैं। वेरिएबल एक बार बनाइए, आप बार बार यूज़ कर सकते हैं, इसलिए होता है, ठीक है। अब देखिए पैडिंग है, पैडिंग मैं एक बार एक वेरिएबल बनाया मैंने, वो पास कर दूँगी मैं यहाँ। अब मैं आपको एक बार एक प्रॉपर्टी और बताती हूँ, कैलकुलेट। कैलकुलेट क्यों? मैं देखिए मैं यहाँ लिखती हूँ ट्वेंटी पिक्सल बाई टू, तो ये कैलकुलेट फंक्शन क्या करेगा, twenty pixel by two ten pixel निकाल लेगा, कैलकुलेट करेगा और फिर अप्लाई कर देगा यहाँ पर। लेकिन मैं मैंने ऑलरेडी ट्वेंटी पिक्सल के लिए एक वेरिएबल बनाया था पैडिंग, तो हम ट्वेंटी पिक्सल की जगह ये वेरिएबल क्यों नहीं यूज़ कर लें, ठीक है। देखिए हमारी टेन पिक्सल यहाँ पर अप्लाई हो गई। मैं चाहती ना तो मैं एक और वेरिएबल बना सकती थी इसकी पैडिंग के लिए टेन पिक्सल, लेकिन मैंने उसी वेरिएबल को एक बार बनाया और वही यूज़ कर लिया और यहाँ कैलकुलेट फंक्शन की थ्रू इसे हाफ कर लिया। वहाँ ट्वेंटी था, यहाँ टेन पिक्सल लेकर यूज़ कर दिया, ठीक है। सो ये कैलकुलेट प्रॉपर्टी बहुत सही होती है। आप एक ही वेरिएबल को कितनी बार यूज़ कर पाते हैं, देखिए दो बार तो मैंने आपको यहीं दिखा दिया। अब एक काम करते हैं, अपने सबमिट बटन को भी स्टाइलिंग देते हैं अलग से कुछ, क्योंकि मैं इसका कलर ही चेंज करना चाह रही हूँ सबसे पहले तो, ठीक है। ये आ गया हमारे पास बटन और इसका बैकग्राउंड कलर देंगे सबसे पहले, और मैं बैकग्राउंड कलर इसे वही दूंगी जैसे जो हमने अपने हेडर को दिया है, डिक्शनरी ऐप के पीछे जो कलर है वही से पास कर देते हैं। और वेरिएबल हमने ऑलरेडी बनाया था ना हेडर कलर, एक काम करते हैं इसे हेडर कलर नहीं बना के ना, क्योंकि हम इसे सिर्फ हेडर में नहीं पास करने वाले अब, तो इस वेरिएबल का नाम चेंज कर देते हैं, प्राइमरी कलर रख लेते हैं। देखिए अभी ये अप्लाई नहीं हुआ है कलर क्योंकि मैंने यहाँ पे हेडर कलर दे रखा था इसे, ठीक है। मैं इसे प्राइमरी कलर दे दूँगी। ये देखिए सिर्फ नाम चेंज किया है और कुछ नहीं। अब इसी यहाँ पे भी हम अपना यही कलर यूज़ कर लेंगे बटन में हमारे। ये देखिए प्राइमरी कलर बटन में अप्लाई हो गया। अब इसका इस बट पे ये जो ब्लैक कलर है ये तो अच्छा नहीं लग रहा, अपना वाइट कलर यूज़ करते हैं। और वाइट कलर के लिए हमने टेक्स्ट कलर वेरिएबल बनाया था। ये देखिए अप्लाई हो गया हमारा कलर भी, कितना सही लग रहा है। एक वेरिएबल कितनी जगह यूज़ हो जाता है। और एक काम करते हैं हम इसको मार्जिन दे देते हैं थोड़ी सी लेफ़्ट से। ये भी हमारे इनपुट बॉक्स से बहुत ज़्यादा गैप नहीं है इसके अंदर, इसे थोड़ा सा गैप ला देते हैं और मार्जिन दे देते हैं। और लेफ़्ट से दूंगी मैं, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ टेन पिक्सल देंगे। ये देखिए सही आ गया। कर्सर भी इसका पॉइंटर दे देते हैं, जिससे जब हम इस पर पॉइंट पॉइंट करें तो ये देखिए पॉइंट करें पॉइंटर आएगा।
ठीक है। अब एक काम करते हैं, अपने फुटर को स्टाइल करते हैं। कितना बेकार सा लग रहा है अभी हमारा फुटर, उसमें कुछ भी नहीं है। इसको भी सबसे पहले मैं बैकग्राउंड कलर दूंगी। और बैकग्राउंड कलर में हम क्या बात करेंगे, जो हमने वेरिएबल प्राइमरी कलर का बनाया था वही वेरिएबल हम यहाँ पे भी यूज़ करेंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे सिर्फ कलर पास हो गया। इसको कलर भी देते हैं क्योंकि इसका भी टेक्स्ट अभी ब्लैक है, इसको भी वाइट कर देते हैं। सो ये देखिए हमारा वाइट कलर हो जाएगा। ये देखिए सही लग रहा है ना। और इसे भी पैडिंग देते हैं। पैडिंग के लिए भी हम अपना वेरिएबल यूज़ करेंगे क्योंकि हमने वेरिएबल बना रखा है ऑलरेडी वेरिएबल। और ये देखिए सारे वेरिएबल्स आ गए हैं, पैडिंग दे दिया। और ये देखिए अभी देखिए, ये देखिए स्क्रॉल बार आ रहा है यहाँ। एक काम करते हैं, अभी ये जो स्क्रॉल बार आ रहा है ना, इसकी हाइट थोड़ी सी चेंज करते हैं अपनी, इसकी इसकी सेवेंटी एट कर देती हूँ मैं, स्क्रॉल बार नहीं चाह रही क्योंकि, ठीक है। और अभी ठीक है, इट्स फाइन। इसको अब फुटर को टेक्स्ट अलाइन सेंटर करते हैं क्योंकि अभी ये टेक्स्ट यहाँ पर है, सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। और ये देखिए सेंटर में आ गया, कितना सही लग रहा है अब, अब सही है। और इसका फ़ॉन्ट साइज़ भी देते हैं, थोड़ा छोटा है, इसको भी, इसको एटीन पिक्सल देंगे, थोड़ा सा बड़ा ठीक लग गया, हाँ अब ठीक है। और इसको मैं पोजीशन दूंगी फिक्स्ड। फिक्स्ड क्यों? क्योंकि मैं चाहती हूँ ये फुटर चेंज ना हो, इसका साइज़ ये ऊपर नीचे ना आ जाए, ठीक है, इसलिए मैं इसकी पोजीशन फिक्स कर दूँगी। और पोजीशन फिक्स होने के बाद देखिए इसकी विड्थ कम हो गई, इसकी विड्थ हंड्रेड परसेंट कर देते हैं, अब सही लग रहा है। अब ऑलमोस्ट मेरी ऐप रेडी है। मैं एक बार आपको ना पूरा रन करके दिखा देती हूँ इसे। देखिए पूरी स्क्रीन पे आपकी ऐप, डिक्शनरी ऐप कितनी सही लग रही है। हमारा यहाँ पे ये वर्ड है, यहाँ पे हम वर्ड ऐड ऐड करेंगे, एंटर करेंगे और हम सर्च करेंगे तो हमारी नीचे इसके हमारी पूरी वो शो हो जाएगी, ठीक है। हमारी सी एस एस पूरी हो गई है। अब एक काम करते हैं, अपनी JavaScript लिखते हैं। सबसे पहले तो JavaScript फाइल को एच टी एम एल में अटैच कर लेते हैं यूजिंग स्क्रिप्ट टैग। और अब हमें क्या क्या चाहिए, एक तो हमारा ये फॉर्म चाहिए, ठीक है, और फॉर्म का इनपुट चाहिए, बटन चाहिए और ये डिव चाहिए, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इन्हें आईडी नहीं देते आज, हम इन्हें सिर्फ क्वेरी सेलेक्टर से सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए मैं लिखती हूँ कॉन्स्ट फॉर्म और डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर से सेलेक्ट कर लेंगे इसे, ठीक है। मैं कोई भी आईडी नहीं दे रही, सिर्फ सीधा क्वेरी सेलेक्टर से सेलेक्ट करेंगे इन्हें। ये हमारा फॉर्म आ गया।
और इसे कॉपी करते हैं शिफ्ट ऑल डाउन एरो की, ठीक है, कॉपी के लिए। और रिज़ल्ट, इसे रिज़ल्ट डिव दे देते हैं, इसी में हमारा पूरा रिज़ल्ट आएगा, ठीक है। और इसका देखिए, इसकी क्लास हमारी रिज़ल्ट थी ना, ठीक है, इसे हमारा पूरा आएगा। तो मैं इसका नाम रिज़ल्ट डिव ही रख दिया और यहाँ लिख देते हैं हमारा रिज़ल्ट डॉट रिज़ल्ट, ठीक है। सो ये दोनों आ गए हमारे पास। अब हमें क्या चाहिए, जो हमारा फॉर्म है इसका बटन चाहिए ना, तो मैं अब इस बटन को या तो मैं क्या करूँ, आईडी दूँ बटन को, और इस बटन को सीधा आईडी देकर अपने JavaScript में एक्सेस कर लूँ। लेकिन आज मैं इसे बटन को ऐसे एक्सेस नहीं करूँगी, थोड़ा सा चेंज करके दिखाते हैं आपको कि मैं इसे फॉर्म के थ्रू डायरेक्टली एक्सेस करूँगी। सो, मैं फॉर्म में ऐड इवेंट लिसनर लगा रही हूँ, मैंने बटन पे नहीं लगाया है, फॉर्म पे लगाया है, ठीक है। तो अब मैं इसे फॉर्म को दूंगी सबमिट, कि जब भी मेरा फॉर्म सबमिट हो तो जो मैं इसे फंक्शन एरो फंक्शन देंगे, जो मैं इसे अब ये फंक्शन दूंगी एरो फंक्शन, ये रन हो जाए। सिर्फ इसका मतलब यही है कि जब मैं फॉर्म को सबमिट करूँ तो मेरा ये एरो फंक्शन रन हो जाए, जो मैं इसे यहाँ पर देने वाली हूँ। इस फंक्शन में जो भी लिखेंगे वो रन हो जाएगा सबमिट होते ही। और मैंने सबमिट लिखा है, क्लिक नहीं लिखा, ठीक है, क्योंकि मैंने बटन नहीं फॉर्म सेलेक्ट किया है। अभी इसे बंद कर कमेंट करते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ एक चीज़। देखिए अभी मैं सर्च पे क्लिक करूँगी ना तो आप ये देखिएगा यहाँ पर ये पेज हमारा रिफ्रेश होगा, ठीक है, और यहाँ पर क्वेरी भी आपको दिखेगी। देखिए क्वेश्चन मार्क आ गया, हमारा पेज भी रिफ्रेश हुआ, बार बार दो बार रीलोड हो चुका है। ये देखिए, देखिए रीलोड हुआ और यहाँ पे क्वेरी आ गई। अब मैं नहीं चाहती कि मेरा पेज रीलोड हो, तो हम क्या करेंगे, इसे अनकमेंट करते हैं। ये हुआ अनकमेंट, और इससे पास करते हैं एक पैरामीटर ई। हम जब भी हमारा फॉर्म सबमिट होगा ये पैरामीटर पास होगा। मैं लिखती हूँ ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट। मैं नहीं चाहती कि मेरा जब भी मैं सबमिट करूँ फॉर्म को तो मेरा फॉर्म रीलोड हो, पेज रीलोड हो, तो हम क्या करेंगे उसे प्रिवेंट कर लेंगे, ठीक है। ये आपके फॉर्म को ऑटो सबमिट होने से भी रोकता है, ठीक है। तो ये देखिए अब मैं एक बार इसे बैक कर लेती हूँ, ठीक है। अब मैं सर्च पे क्लिक करूँगी, देखिए क्लिक करा, अब देखिए अभी आपका पेज रीलोड नहीं हो रहा, क्वेरी भी रन नहीं हो रही है, ठीक है। ये देखिए अब चलते हैं अपने कोड एडिटर में, ये देखिए वी एस कोड में आ गए हम। अब मैं एक फंक्शन रन करूँगी, एक फंक्शन बनाएंगे सेपरेटली, और मैं चाहती हूँ मेरा ये फंक्शन रन हो जाए जब भी मेरे फॉर्म, जब भी मेरा फॉर्म सबमिट हो, ठीक है। तो इस फंक्शन का नाम मैंने दिया है गेट वर्ड इन्फो, क्योंकि हमें वर्ड की इन्फॉर्मेशन नहीं तो चाहिए जब भी हमारा फॉर्म सबमिट हो, तो इसीलिए मैंने फंक्शन बनाया है, ठीक है। अगर मैं चाहती ना तो एक ये इनपुट भी सेलेक्ट कर सकती थी कि मैं इसे इनपुट को सेलेक्ट करूं और इसका डेटा ले लूं, लेकिन नहीं, मैं क्या करूँगी, फॉर्म के चिल्ड्रन को एक्सेस करेंगे। फॉर्म के अंदर हमारे फर्स्ट चिल्ड्रन क्या है हमारा, एक फर्स्ट चिल्ड्रन हमारा है, फॉर्म का एलिमेंट जो है उसका फर्स्ट चिल्ड्रन क्या है हमारा इनपुट, और सेकंड चिल्ड्रन क्या है बटन, लेकिन जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग होती है, इसीलिए हमारा जीरो चिल्ड्रन इनपुट इनपुट है और सेकंड चिल्ड्रन बटन है, फर्स्ट चिल्ड्रन आई मीन। तो ये क्या करेगा, फॉर्म के एलिमेंट्स में जीरो चिल्ड्रन निकाल लेगा इनपुट, और उसकी वैल्यू हमारे इस फंक्शन में पास हो जाएगी गेट गेट वर्ड इन्फो में, ठीक है। अब इस फंक्शन को डिक्लेयर कर लेते हैं, यहाँ पर बना लेते हैं, और इसको मैं बनाऊंगी, ठीक है, इसको एक एरो फंक्शन बनाते हैं। और ये देखिए ये आ गया हमारा एरो फंक्शन। और मैं सबसे पहले इसमें एक अलर्ट लगा लेती हूँ। अलर्ट अभी मैं सिर्फ डेमो के लिए लगा रही हूँ, जिससे मुझे पता चल जाए कि हाँ मेरा फंक्शन रन हो रहा है या नहीं हो रहा। मैं ये प्रैक्टिस पहले ही देख लेती हूँ, ठीक है। सो अब एक काम करते हैं, वर्ड को एक्सेस कर लेते हैं। मैं यहाँ पे वेरिएबल दे देती हूँ वर्ड नाम से बस, और इस वेरिएबल को यहाँ पे अलर्ट में शो कर देंगे। हमें पता चल जाएगा कि हमारा वेरिएबल पास हो रहा है इस फंक्शन को, ठीक है। सो मैं एक काम करती हूँ, यहाँ पर अभी मैंने कुछ नहीं लिखा और देखिए सर्च पे क्लिक करा तो हमारा एम्प्टी वेरिएबल आ गया, सिर्फ वर्ड लिखा आ गया। अब मैं इसमें वेरिएबल लिखती हूँ, मैंने लिखा सिर्फ हेलो लिख देते हैं, सर्च, और देखिए वर्ड आ गया आपका हेलो। सो इसका मतलब हमारा फंक्शन में हमारा इनपुट की वैल्यू पास हो रही है। ये देखिए मैं एक बार आपको दोबारा दूसरे वर्ड से दिखाती हूँ, देखिए क्रिएट पे भी आ गया, तो हमारी वैल्यू पास हो रही है। अब वैल्यू पास हो रही है तो हम अपनी कोड को आगे लिख लेते हैं, ठीक है। सो हम आ गए यहाँ पर। अब मैं आपको दिखाती हूँ, हम एपीआई यूज़ करने वाले हैं। और ये देखिए ये आ गए हम इसमें। यहाँ पे हम यूज़, आप गूगल पे सिर्फ लिख सकते हैं dictionary api, आपको सबसे ऊपर ये दिख जाएगी dictionary api dot dev, ठीक है। इस साइट पे आइए, ये फ्री साइट है, आप इस, आपको इसको इस पर ज़रूरी नहीं है, अकाउंट बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एपीआई को कॉपी कीजिए यहाँ से और आप यूज़ कर सकते हैं, अकाउंट की भी ज़रूरत नहीं है इसमें, इसमें कोई एपीआई की नहीं है, ठीक है। ये देखिए इसमें ये दे रखा है कि आपको कौन पूरा डेटा कैसे मिलेगा। एक काम करते हैं, एक वर्ड के लिए सर्च करते हैं फ़न। ये देखिए ये सारा डेटा इसने मेरे को दे दिया है कि ये कौन, और मैंने यहाँ पर देखिए रॉ फॉर्म है और ये पार्स फॉर्म है, क्योंकि मैंने एक एक्सटेंशन यहाँ पर डाउनलोड कर रखी है जेसन फॉर्मेटर, ठीक है। तो ये मेरे को इसीलिए इतना सही तरीके से पूरा आउटपुट दिख रहा है। अगर आपने यूज़ नहीं करी होगी तो आपको रॉ फॉर्म में दिखेगा ये डेटा। देखिए इसमें वर्ड है जो हमने सर्च करा है, फोनेटिक है, फोनेटिक्स है। ये देखिए नीचे मीनिंग्स दे रखे, फोनेटिक्स को बंद करा है, देखिए मीनिंग्स है, मीनिंग्स में आपको बता रखा है, देखिए पार्ट ऑफ स्पीच नाउन है, उसकी डेफिनेशन में बता रखा है।
ये देखिए अम्यूज़मेंट, इसका मीनिंग है ये एंजॉयमेंट, प्लेजर। देखिए यहाँ पे एंटोनियम सिनोनियम्स भी नीचे कितने सारे हैं, ठीक है। इसे बंद कर डेफिनेशंस, और सिनोनियम्स एंटोनियम्स नहीं है तो एरे खाली है, ठीक है। ये देखिए कितने सारे हैं। यहाँ पर इसका लाइसेंस बता रखा है, ये सोर्स यूआरएल दे रखा है कि ये आया कहाँ से, ठीक है। अभी काम करते हैं, अपनी एपीआई को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ये देखिए ये कॉपी कर लिया और अपने वीएस कोड में चलते हैं, JavaScript कोड लिखते हैं अपना। ये देखिए अब इस अलर्ट तो मुझे चाहिए नहीं, तो इस अलर्ट को कमेंट कर देती हूँ मैं अभी, और अपना एक वेरिएबल बनाते हैं constant, const response, const response variable बनाया, और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी फेच फंक्शन का, ठीक है, फेच, और इसके अंदर यूज़ करने वाले हैं बैकटिक, मैं यहाँ बैकटिक यूज़ कर रही हूँ, ठीक है, और अपनी उसको पेस्ट कर देते हैं। और यहाँ पर हमें हेलो नहीं चाहिए, हमें वो वर्ड चाहिए ना, तो वर्ड में मैं कैसे लिखूँगी, मैं डॉलर और ये करली ब्रेसेस में अपना ये जो वर्ड यहाँ पे इस फंक्शन को मिल रहा है वही पास कर दूँगी, ठीक है। ये वर्ड पास हो जाएगा और मुझे फेच करके दे देगा डेटा इसी वर्ड से रिलेटेड। और एक काम करती हूँ मैं, इसे अवेट कराती हूँ, अपने फेच फंक्शन से अवेट करा लेते हैं। और अवेट कराने के लिए आपको पता ही है, अगर आप अवेट करा रहे हैं तो आप अवेट हमेशा असिंक फंक्शन में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसे असिंक असिंक्रोनस फंक्शन बना लेती हूँ, लिख देते हैं असिंक, ठीक है। और ये हमारा असिंक फंक्शन बन गया है। अगर आपको ये असिंक अवेट नहीं पता है तो आप एक बार गूगल करके पढ़िए, बहुत कुछ नहीं है इसमें, बहुत ईजी सा होता है, ये प्रॉमिस रिटर्न करता है, ठीक है। एक बार आप उसको पढ़ लीजिए, फिर इस वीडियो को देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। अब मैं रिस्पॉन्स से डेटा एक्सेस करना है ना, तो जो रिस्पॉन्स में जो भी डेटा आएगा मैं उसे जेसन से पास करा लेती हूँ, ठीक है। और इसे भी अवेट करा लेते हैं। अवेट इसलिए करा रही हूँ कि मैं चाहती हूँ एक बार में मेरा डेटा पूरा आ जाए और उसके बाद मैं उसे एक्सेस कर लूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता ना वो कितने टाइम में आएगा। और इस अलर्ट को कमेंट करा, और एक बार मैं आपको कॉन्सोल डॉट लॉग में दिखा देती हूँ ये डेटा आ किस फॉर्म में रहा है, क्या क्या डेटा है इसके अंदर, ठीक है। फन पे क्लिक, फन वर्ड लिखा हमने और कंसोल खोलते हैं हम ना, ये देखिए अब मैं सर्च करती हूँ, सर्च पे क्लिक करा तो देखिए ये आ गया हमारा आउटपुट। एक सेकेंड, ये देखिए, ये देखिए इसमें आपको एरे मिल रहा है और एरे में ज़ीरोथ पोजीशन पे ये है और फर्स्ट पे ये है, ठीक है। देखिए फर्स्ट ज़ीरोथ पोजीशन पे हमारा, नहीं ज़ीरोथ पोजीशन मतलब एक ही एरे में एक ही वो है, एलिमेंट, ठीक है। इसके देखिए मीनिंग्स हैं, मीनिंग्स में एरे है, मीनिंग्स भी एक एरे है और उसमें तीन एरे हैं। उसमें जीरोथ पोजीशन पे देखिए ये एरे है, फर्स्ट पे ये है, सेकंड पे ये है, और उस एरे के अंदर क्या है, पार्ट ऑफ स्पीच है, नाउन, देखिए डेफिनेशंस हैं, डेफिनेशन और सिनोनियम्स हैं, सिनोनियम्स भी अपने आप में एक एरे है, एंटोनियम्स अपने आप में एरे है, ठीक है। तो ये सब हमारा डेटा है, यहाँ पे फोनेटिक है, फोनेटिक्स है, तो ये हमें सारा डेटा मिल रहा है, ठीक है। एक काम करते हैं, अभी इस अलर्ट को हटाते हैं, मुझे बहुत अनोइंग लग रहा है ये फ़िलहाल। तो हम कंसोल डॉट लॉग यूज़ कर लेंगे अगर हमें इन फ्यूचर ज़रूरत होगी तो। अब, अब एक काम करते हैं, जो हमारा रिजल्ट डिव था जिसमें हमें डेटा ऑलरेडी शो करना था, उसमें डेटा को लाते हैं अपने, ठीक है। इसे वर्ड रैप करते हैं, हाँ अब ठीक है, और इसमें डेटा को लाते हैं। इसी एच टी एम एल में हम अपना सारा डेटा लेके आएंगे। हमने आ, कोई भी इसके अंदर कुछ भी अभी कोई वो तो बना नहीं रखा है एच टू या कोई भी एलिमेंट्स, कोई भी एलिमेंट टैग यूज़ नहीं कर रखे। तो हम क्या करेंगे, अब यहीं पे अपने एलिमेंट्स टैग्स बनाएंगे और उनके अंदर इस डेटा को यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब मैं बनाती हूँ एक एच टू टैग। देखिए मेरे को ये मैं बैक टेक्स्ट में लिख रही हूँ, तो जो भी आप बैक टेक्स्ट में लिखते हैं तो वो आपको पूरा ऐसे एच टी एम एल है तो scratch से लिखनी पड़ेगी, ये शो नहीं करता है। और मुझे क्या चाहिए, मुझे लिखना है, आप इस डेटा को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा ये क्या क्या दे रहे हैं। मैंने इस डेटा को अच्छे से एक बार पढ़ लिया था। और डॉलर के डॉलर कर्ली ब्रेसेस के अंदर आपको अपनी JavaScript लिखनी है टेम्पलेट लिटरल के अंदर। तो डेटा के डेटा जो भी आ रहा है हमारा उसके, उसके ज़ीरो इंडेक्स पे उसमें मीनिंग्स में जाएंगे, मीनिंग्स के भी ज़ीरोथ इंडेक्स के अंदर डेफिनेशंस के अंदर हमारा मीनिंग था, ठीक है। डेफिनेशंस के ज़ीरोथ के ज़ीरोथ इंडेक्स पे उसके अंदर भी एक डेफिनेशन, डेफिनेशंस पे मैंने आपको बताया था ना तीन एरे हैं, डेफ, उसके अंदर डेफिनेशन थे, सिनोनिम थे, वही सब लिखा है मैंने, ठीक है। सो ये डेटा मैंने एक बार पहले पढ़ लिया था, इसीलिए मैं इतने आराम से लिख पा रही हूँ ये चीज़। मुझे पता है कि कौन सी चीज़ कब आ रही है। आप एक बार इसे पढ़ लीजिएगा इनकी वेबसाइट पे। मैं लिखती हूँ फन और सर्च करते हैं। ये देखिए ये आ गया, ये आपको मीनिंग जो शो हो रहा था वो यहाँ पर आपके रिजल्ट डिव में आ गया। एक काम करते हैं, यहाँ पे एच टू टैग में ना इसे पी में कन्वर्ट कर देती हूँ मैं, ठीक है, और इसे नीचे लेकर आते हैं और ये देखिए, ठीक है, अब ठीक है। और इसे कॉपी करते हैं और बाकी चीज़ें भी लिखते हैं अपनी।
ठीक है। और अभी हमारी बाकी ये तो हो गया हमारा, एक में डेफिनेशन हो गई थी। और एक काम करते हैं, इसको हटाते हैं और पार्ट ऑफ स्पीच भी लेके आते हैं हमारा, कि हमारा पार्ट ऑफ स्पीच था ना, पहले पार्ट ऑफ स्पीच लेके आते हैं फिर अपना मीनिंग लेके आएंगे। सो ये लिखा मैंने, ये हो गया। इसे एक बार और कॉपी करते हैं और इसको एच टू टैग बनाते हैं। सबसे पहले ऊपर हम लिख देते हैं अपना वर्ड, कि हमारा वर्ड कौन सा है जिस वर्ड के लिए हम सर्च करने वाले हैं। तो हमारे मीनिंग्स ये सब हटाया और डेटा के ज़ीरोथ पोजीशन पे ही हमारा वर्ड था सबसे पहले, उसके अंदर वर्ड था, फिर बाकी सारी चीज़ें थी। अब एक काम करते हैं, फिर से रन करते हैं। सो मैं सर्च करती हूँ फन, ये देखिए आ गया हमारा वर्ड शो हो रहा है कि हमारा ये वर्ड है और ये पार्ट ऑफ स्पीच है और ये इसका मीनिंग है। एक काम करते हैं, इन्हें भी ना ये चीज़ें लिख लेते हैं कि कौन सा वर्ड है कौन सा मीनिंग है, वरना ये कितना बेकार यूज़र एक्सपीरियंस होगा, यूज़र को ये नहीं पता होगा ये चीज़ है क्या एक्चुअल में। तो हम वो चीज़ कर लेते हैं, ठीक है। ये एच टू टैग में ये जो हमारा वर्ड आ रहा है, यहाँ पर सबसे पहले लिख देते हैं कि हाँ ये वर्ड है, और वर्ड को मैं एक स्ट्रॉन्ग टैग में लिख रही हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं इसे स्ट्रॉन्ग में क्यों लिख रही हूँ, मैं चाहती तो यहाँ पे बोल्ड पे भी लिख सकती थी इसे, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं इसे बोल्ड में लिखना चाह रही हूँ। स्ट्रॉन्ग टैग का एच टी एम एल में मीनिंग ये होता है कि आप एक चीज़ पे इंपॉर्टेंस देना चाह रहे हैं कि हाँ ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसीलिए स्ट्रॉन्ग टैग का यूज़ करा जाता है। अगर आपको बोल्ड करना होगा तो आप सिर्फ सी एस एस से भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये आ गया हमारा मीनिंग यहाँ पर। अब एक काम करते हैं, फिर से इसे रन करते हैं, फन, और ये देखिए आ गया वर्ड आ गया हमारा और मीनिंग आ गया, ठीक है। अभी हम इसे सी एस एस से स्टाइल करेंगे, डोंट वरी, इसे अच्छा सा एक लुक देंगे। अभी सबसे पहले हम अपने डेटा को सारे एक्सेस कर लेते हैं, उसके बाद इसे सी एस एस से स्टाइल करने वाले हैं हम, ठीक है। अब ये तो आ गया हमारा, और इसके बाद एक काम करते हैं, एग्जाम्पल के लिए भी लिखते हैं, और ये आ गया, ये आ गया एग्जाम्पल। और एग्जाम्पल था हमारा डेफिनेशंस के ज़ीरोथ के, डेफिनेशन अलग था और एग्जाम्पल में अलग था, ठीक है। एक बार फिर रन करते हैं इसे, ये देखिए रन की करा, मैं एक ही वर्ड के लिए ढूंढ रही हूँ नॉर्मली, आप कोई भी वर्ड यूज़ कर लेना। देखिए क्या आ गया, मीनिंग भी आ गया अनडिफाइंड। अभी एग्जाम्पल हमारा देखिए अनडिफाइंड आ गया। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा अगर कोई चीज़ जैसे अनडिफाइंड है एग्जाम्पल, ठीक है, तो अब हमें पता नहीं होगा। जैसे दूसरा वर्ड देखा हमने, इसके लिए एग्जाम्पल प्रेजेंट था तो एग्जाम्पल आ गया, और जिसके लिए प्रेजेंट ही नहीं होगा उसके लिए एग्जाम्पल आएगा कैसे? यहाँ पर अनडिफाइंड, अब यूज़र एक्सपीरियंस तो अच्छा नहीं है ना, अनडिफाइंड लिखा आएगा, तो हम इसे भी अपने कोड में रेक्टिफाई करते हैं।
कि हम क्या करेंगे। अब देखिए यहाँ पर एग्जांपल है ना, एक सबसे पहले तो ये data zero meaning zero definitions को एक अलग वेरिएबल में स्टोर कराते हैं, क्योंकि ये बार बार पूरी पूरी लाइन लिखनी पड़ती है मुझे, बहुत अनोइंग होता है ये चीज़। इसे कॉपी करते हैं यहाँ से पूरा और कट करके यहाँ पर ले आते हैं, एक ही वेरिएबल यूज़ कर पाएंगे हम, ठीक है। सो अब हम डेफिनेशंस के डेफिनेशन को एक्सेस कर लेंगे सीधा, ठीक है, डेफिनेशंस के डेफिनेशन को, ठीक है। और यहाँ से भी कट करते हैं, इसे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये देखिए आ गया अब, ठीक है। अब एक काम करते हैं, ये तो हो गया हमारा, इसे तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा ये चेक करती हूँ, ये अनडिफाइंड आ रहा है ना। अगर डेफिनेशंस का डेफिनेशन मैं चेक कर रही हूँ, इसके अंदर अनडिफाइंड आ रहा है अगर, तो मैं एक काम करूँगी, यहाँ लिख दूँगी नॉट फाउंड। अगर इसमें अनडिफाइंड लिखा आ रहा है, इसको हमने चेक करा, अगर ये अनडिफाइंड है तो मैं कर दूँगी नॉट फाउंड, और अगर डिफाइंड है मतलब इसके अंदर कुछ भी है तो मैं इसको एज एज इट इज़ लिख दूँगी कि हाँ जो भी इसके अंदर है वो इस पी टैग में हमें शो हो जाएगा, और अगर नहीं है तो उसमें लिखा आ जाएगा नॉट फाउंड, ठीक है। सो ये सही लग रहा है, अगर होगा तो आ जाएगा लिखा हुआ, और नहीं होगा तो हमें नॉट फाउंड आ जाएगा, वो अनडिफाइंड से तो बेटर ही होता है, ठीक है। और अपने एग्जाम्पल में भी कर लेते हैं ये चीज़, और अपनी डेफिनेशन दोनों चीज़ों के लिए हो जाएगा हमारे, ठीक है, ये चीज़, क्योंकि हमें यहाँ पर भी एरर दिख सकता है। एक काम करते हैं, इसे फॉर्मेट करती हूँ मैं थोड़ा सा, ये अभी बहुत हॉश पॉश सा लग रहा है, इसे ये टैब करना, ये देखिए आप सही है, फॉर्मेट हो गया। अब इसे रन करते हैं हम पूरा, अब चेक करते हैं, फन सर्च करा, ये देखिए एग्जाम्पल में आ गया नॉट फाउंड। पहले अनडिफाइंड आ रहा था वो ज़्यादा बुरा लग रहा था, नॉट फाउंड मुझे ज़्यादा बेटर लगा। अब एक फंक क्रिएट के लिए यूज़ करते हैं, देखिए एग्जाम्पल था तो एग्जाम्पल आ गया, और नहीं है तो नॉट फाउंड आ जाएगा, ठीक है, ये सही है। अब अब मैं आपको इसका और डेटा दिखाती हूँ। ये देखिए एक बार रिफ्रेश करती हूँ, एक बार फिर से क्रिएट फंक्शन वर्ड के लिए यूज़ करते हैं जिसमें हमारे एग्जाम्पल था, ठीक है। और इसको और थोड़ा सा रीड करते हैं, इसमें हमें क्या क्या मिल रहा है। ये देखिए मीनिंग्स है, मीनिंग्स के हमें एरे मिल रहे हैं दो, तो ज़ीरो एरे पे क्या है, देखिए दो एंटोनियम्स दे रखे हैं, डेफिनेशंस है और पार्ट ऑफ स्पीच है और सिनोनियम्स है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हमारे एंटोनियम्स और सिनोनियम्स इनको भी लेकर आते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक काम करते हैं, सबसे पहले एंटोनियम्स लेकर आते हैं कि जो जो यहाँ पे एंटोनियम्स हो वो वो यहाँ पे एंटोनियम्स शो कर दिए। देखिए इसके दो एंटोनियम्स ले रखे हैं यहाँ पे, और इस ये एक एरे है, ठीक है। इसका साइज़ क्या हो जाएगा दो, इसकी लेंथ मतलब दो हो जाएगी क्योंकि इसमें दो एंटोनियम्स प्रेजेंट है। तो अब इसे भी कोड करते हैं, सबसे पहले देखिए, इसको अब मुझे फॉर लूप चलानी है तो मैं बैक टेक्स्ट में तो फॉर लूप चला नहीं सकती तो इसके बैक टेक्स्ट के बाहर चलाती हूँ मैं फॉर लूप। फॉर लूप बाहर लिखेंगे हम तो लिखते हैं let I is equals to zero से चलाऊंगी और ये लूप हमारी ज़ीरो से स्टार्ट होगी और एंड कहाँ होगी, ये एंड होगी हमारे, हमारा एंटोनियम कहाँ प्रेजेंट है हमारे, जो हमने ये डेफिनेशन वेरिएबल ऊपर यूज़ करा है, ये देखिए इस वेरिएबल में हमारे आ रहा है ना, इसी इसमें इसी के थ्रू हमने एग्जाम्पल और डेफिनेशन निकाला था, तो इसके एंटोनियम्स के अंदर था हमारा पूरा एरे, तो हम उसी एरे की लेंथ तक चलाएंगे। उसकी लेंथ दो है तो ये लूप दो बार चलेगी, उसकी लेंथ अगर टेन है तो ये टेन टाइम्स हमारी लूप चलेगी, वरना अगर उसकी जो भी लेंथ होगी उसके अकॉर्डिंग ही हमारी लूप उतने ही टाइम्स रन करेगी, ठीक है। अब जो भी लूप के लूप चलाएंगे और जो भी एंटोनियम्स होंगे उनको हमारी ये रिजल्ट डिव की इनर एच टी एम एल में हमें शो भी तो कराना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं प्लस यूज़ कर रही हूँ, प्लस इक्वल्स टू, इसका मतलब ये है कि रिजल्ट डिव की इनर एच टी एम एल में जो भी है पहले वो तो रहे, उसके साथ साथ ये चीज़ें भी आ जाए। अगर आप सिर्फ result div dot inner H T M L में लिख देंगे ना इक्वल्स टू, तो वो ओवरराइट कर जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली एक एल आई, एल आई क्यों यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ एल आई में आ जाए वो, अगर उसके अंदर एक एलिमेंट है तो एक बार आ जाए, दस एलिमेंट है तो वो टेन एल आईज में अलग अलग आ जाए, ठीक है। तो डेफिनेशंस के एंटोनियम्स के आई में, मतलब एंटोनियम्स के ज़ीरो में वन में ऐसे आ जाएगा। सो, एक बार इसे रन कर, ये देखिए एग्जाम्पल इसमें है नहीं, अभी आया ही नहीं हमारा एंटोनियम, लगता है नहीं, इसे क्रिएट करा, ये देखिए इस वर्ड के थे तो दोनों एंटोनियम्स यहाँ पर शो हो गए। अभी हम इसे स्टाइल करेंगे, सबसे पहले पूरा JavaScript कोड लिख लेंगे हम, ठीक है। तो वो ये देखिए ये हमारे एंटोनियम्स आ गए। अब एक काम करती हूँ, मैं चेक कर लेती हूँ अगर एंटोनियम्स प्रेजेंट ही नहीं है। अब उस केस में जब हमने फर्न वर्ड को क्लिक करा और उसके लिए सर्च करा तो उस वर्ड के तो हमें एंटोनियम्स मिले ही नहीं, तो हमें वो चीज़ भी तो हैंडल करनी पड़ेगी ना। और यहाँ पे एक काम करते हैं, पी टैग बनाते हैं जैसे हमने पहले बनाया था, और उसमें लिख देते हैं एंटोनियम्स बस ऊपर ही। मैं चाहूँ तो नीचे भी लिख सकती हूँ, लेकिन मैं काम वो ऊपर ही कर रही हूँ क्योंकि मैंने वहाँ पे बहुत सारे का एक्स्ट्रा वो चीज़ें भी लिख रखी हैं, तो वहीं पे कर लेंगे हम। एंटोनियम्स वहाँ से लिखा आ जाएगा और लूप फेच करके हमारे एंटोनियम्स को वहाँ पर राइट कर देगी, ठीक है। अब चेक कर लेते हैं कि एंटोनियम्स है भी या नहीं। तो हम चेक करेंगे इसी लेंथ को कि इसकी लेंथ अगर ज़ीरो होगी, हमारा अगर एरे एम्प्टी है उसकी लेंथ ज़ीरो होगी इसका मतलब, और ज़ीरो होगी तो हम फिर से वही लिखवा देंगे कि नॉट फाउंड है ही नहीं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे रिजल्ट डिव के इनर एच टी एम एल में लिखवा देंगे। और इसमें भी आपको एक सेकेंड, यहाँ से कॉपी करते हैं रिजल्ट डिव के इनर एच में, और प्लस इक्वल्स टू ध्यान रखिएगा, अगर आप इक्वल्स टू लिख देंगे सिर्फ तो आपका ओवर राइट हो जाएगा, पुरानी इनर एच में जो भी होगा वो हट जाएगा और ये आ जाएगा। और इसको मैं एक स्पैन टैग में लिखवा रही हूँ, ठीक है। अगर आप चाहें तो यहाँ पी टैग भी कोई यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, मैं सिर्फ नॉर्मली ऐसे ही स्पैन टैग यूज़ कर लिया, ठीक है। नॉट फाउंड आ जाएगा। अब और इसको जो फॉर लूप एल्स ये वाली है, इसको एल्स में रन कराएंगे, ठीक है। अगर नहीं है तो नॉट फाउंड आ जाएगा, और होंगे तो हमारी एल आई में हमारा डेटा एक एक करके एक एक करके एंटोनियम सारी एल आई में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं कमेंट लिख देती हूँ जिससे आपको बाद में कोड मिलेगा तो थोड़ी आसानी होगी, आपको पता रहेगा कोई कि कोई कौन सी चीज़ हमने किस लिए यूज़ करी थी। रन करते हैं, फन सर्च करा, ये देखिए ये आ गया एंटोनियम्स नॉट फाउंड है तो लिखा गया नॉट फाउंड, ठीक है। और अभी काम करते हैं, किसी और वर्ड के लिए सर्च करके देखते हैं। मैं लिखती हूँ एब्जर्ड, और देखिए इसके लिए भी एग्जाम्पल भी नहीं है, एंटोनियम्स भी नहीं लिया, तो आ गया नॉट फाउंड। अब फनी वर्ड के लिए सर्च करते हैं, इसके भी नहीं है तो देखिए नॉट फाउंड आ गया दोनों बार हमारा। अब एक काम करते हैं क्रिएट के लिए, देखिए इसके लिए सब कुछ प्रेजेंट है, एग्जाम्पल, मीनिंग, एंटोनियम सब कुछ यहाँ पर आ गए, ठीक है। कितने सही लग रहे हैं हमारे एंटोनियम्स, मस्त। अब एक काम और करते हैं, जो हमारा ये था, एक मिनट, ये फन वर्ड सर्च करा हमने, इसके आपको सोर्स यूआरएल दिख रहा है, ये देखिए इसमें सोर्स यूआरएल दे रखा है, विकीपीडिया का लिंक है ये। तो इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो क्या होता है, देखिए इस यूआरएल में ना आपका सारा डेटा है, सारा जो भी आप इसके अलावा ये इसी सोर्स से आ रहा है, मतलब इसके अंदर सारा डेटा है। तो एक बटन बना लेते हैं रीड मोर का, और उसके अंदर इस लिंक को डलवा देंगे, तो जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा ये उस विकीपीडिया के उस पेज पे चला जाएगा, और अगर उसे उस वर्ड के बारे में और डिटेल चाहिए तो वो उस बटन को क्लिक करके उस डिटेल को और रीड कर सकता है। तो एक काम करते हैं, रिजल्ट यहाँ पर बनाते हैं, हमारे लूप के बाहर बना रही हूँ मैं वो बटन, ठीक है, एडिंग रीड मोर बटन, और इसके अंदर रिजल्ट डिव के अंदर ही, और मैं इसे एक एंकर टैग बना रही हूँ, बटन यूज़ नहीं कर रही हूँ, एक एंकर टैग ले रही हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे चाहिए इसका एच रेफ, जिसमें मैं अपना वो लिंक पास करूँगी, ठीक है। सो ये हमारे इसमें आ जाएगा और यहाँ पर लिखा आ जाएगा रीड मोर, ठीक है। और इसके टारगेट को भी मैं कर देती हूँ अंडरस्कोर ब्लैंक। अंडरस्कोर ब्लैंक करने से क्या होगा, टारगेट को ये हमारा न्यू टैब में खुलेगा, ठीक है, न्यू टैब में खुलेगा जब भी हम ओपन करेंगे इस लिंक को। और अब एक काम करते हैं, इसमें लिखते हैं ये हमारा कहाँ पे था, हमारे डेटा के ज़ीरो के ज़ीरो इंडेक्स पे सोर्स यूआरएल में था, ठीक है।
और ये आ गया। अब इसको रन करते हैं। मैं चेक करती हूँ कि हाँ ये पेज में उस पेज पे जा भी रहा है या नहीं जा रहा, ठीक है। और ये क्रिएट फंक्शन और क्रिएट वर्ड, ये आ गया। देखिए हमारा एंकर टैग, इस पर क्लिक करा, ये देखिए उस पेज पे इन्होंने हमें ला के कर दिया। ये देखिए ये वो पेज आ गया हमारा। अब किसी को अगर बहुत ज़्यादा पढ़ना है तो वो इस पेज पे आ सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक ऑडियो भी दे रखी है और हम ऑडियो हमारी उसमें भी है हमारे डेटा में। अगर आप चाहते हैं ना ऑडियो यूज़ करना तो आप वो, वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने ऑडियो इसलिए यूज़ नहीं करी क्योंकि मेरे लैपटॉप के स्पीकर में प्रॉब्लम थी और अगर मैं यूज़ करती तो आपको प्रॉब्लम होती, इसीलिए मैंने ऑडियो नहीं दिखाई है। आप एक बार ऑडियो भी यूज़ करके देखिए, देखिएगा। तो ये आ चुका है। अब एक बार मैं लिखती हूँ, कुछ भी लिख दिया मैंने टाइप, ये देखिए ये एरर आ गया ना। अगर मेरा डेटा, मैं कोई भी ऐसा वर्ड लिख दिया, देखिए मैंने रैंडम का लाइक वो लिख दिया कुछ भी, तो देखिए मुझे एरर मिल रहा है। मैं नहीं चाहती ना, और यूज़र को पता ही नहीं चल रहा कि उसका डेटा आने वाला है या नहीं आने वाला। तो हम इसको भी, बग को भी सॉल्व करते हैं। और उसके लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो भी हमने कोड लिखा है ना, यहाँ पर यूज़ करने वाले हम ट्राई कैच ब्लॉक का, ठीक है। ट्राई कैच स्टेटमेंट यूज़ करेंगे और उस एरर को यहाँ पर कैच कर लेंगे। अगर कोई भी एरर है, हमारे यूज़र को पता होना चाहिए ना कि वो एरर आ ही हो रहा है। एक काम करती हूँ मैं इसे यहाँ से कट करती हूँ, ब्रैकेट के साथ कर करती हूँ। और ये देखिए ये सारा जो भी कोड अभी तक हमने लिखा है ये सारा हमारे ट्राई में चला जाएगा। और ये देखिए कॉन्सोल से पहले, क्योंकि कॉन्सोल तो मुझे चाहिए नहीं अभी, इसे मैं हटा दूँगी बाद में। और ठीक है, ये देखिए, और ये हमारा आ गया कैच। अब कैच को, एरर को भी कैच करना है, तो एरर आएगा जब हमारा, तो उसमें भी हम क्या करेंगे, उसके रिजल्ट डिव के इनर एच में लिख देंगे। अब मैंने इक्वल्स का यूज़ करा है, क्यों? क्योंकि मैं चाहती हूँ सब कुछ भी ना आए, सिर्फ ये आ जाए लिखा हुआ। तो एक पी टैग लेंगे और इसी के अंदर लिख देंगे sorry the word could not be found, बस कि वो वर्ड मिला ही नहीं, वरना हमारे यूज़र का एक्सपीरियंस बहुत ख़राब हो जाता है, उसे पता ही नहीं चलता कि हमारा वर्ड का डेटा आने वाला है या नहीं आने वाला, ठीक है। और ये देखिए मैंने रैंडम लिखा और आगे लिखा हुआ sorry the word could not be found, ठीक है। ये अब सही है। और एक बार सर्च करके देखते हैं कि हमारा अब सही वर्ड के लिए डेटा फेच हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। ये मैंने लिखा फन, ये देखिए आ गया। अब ये देखिए जो नॉट फाउंड के साथ ही हमारा रीड मोर आ रहा है, क्यों? क्योंकि हमने इसे एल आई बनाया था ना, और एल आई की डिस्प्ले हमेशा इनलाइन होती है, इनलाइन ब्लॉक, तो ये एक ही लाइन में आ रहा है। मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए रीड मोर नीचे आए, तो मैं काम करती हूँ इसे डिव में रैप कर लेती हूँ एक, ये जो हमारा एंकर टैग है इसको डिव में रैप कर देते हैं। डिव हमारा एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है तो ये पूरी स्पेस ले लेगा, ठीक है। और एंकर टैग हमारा इनलाइन एलिमेंट होता है, आपने पढ़े होंगे एच टी एम एल में इनलाइन और ब्लॉक एलिमेंट्स। तो इसे डिव में रैप कर दिया, अब ये पूरी स्पेस नहीं लेगा, ठीक है। सो अभी काम करते हैं, अपनी स्टाइलिंग भी कर लेते हैं। सबसे पहले मैं एक काम करती हूँ, रिजल्ट को स्टाइल करने से पहले मैं देखती हूँ, हाँ ये देखिए रिजल्ट ही था, हमने रिजल्ट के नाम से क्लास बनाई थी ना। सबसे पहले इसके पी को, इसके अंदर हमने एक पी टैग बनाया देखा था जिसमें हमारे मीनिंग्स और वो डेफिनेशंस वो सब लिखा हुआ है, तो उसको स्टाइल करते हैं। सबसे पहले मैं उसे दूंगी मार्जिन, मार्जिन देंगे टॉप से टेन पिक्सल की, ठीक है। और इसकी मार्जिन अप्लाई हो भी रही है या नहीं हो रही ये मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। ये देखिए मार्जिन अप्लाई हो गई, इसका मतलब हमारी स्टाइलिंग सही चल रही है। और इसे और स्टाइल करते हैं। रिजल्ट एक काम करती हूँ, मैं आपको यहाँ पर ही ओपन कर लेती हूँ फिर से, और आपको पूरी स्टाइलिंग शो होगी। ये देखिए ओपन कर लिया मैंने, यहाँ पे सर्च करा, ये देखिए सर्च हो गया हमारा पूरा। अब यहीं पे स्टाइलिंग देते हैं और आपको हाथों हाथ स्टाइलिंग पता चलती रहेगी। मेरे को बार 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 बैक एंड फॉर्थ नहीं करना पड़ेगा टैब्स में। और ये आ गया हमारा बैकग्राउंड कलर देते हैं इस रिजल्ट को। अभी इसमें कोई कलर नहीं है ना, इसे ब्लैक वाइट कलर दिया मैंने इसके बैकग्राउंड को जैसे हमारे इनपुट में था। और इसकी पैडिंग के लिए हम यूज़ करेंगे अपना वेरिएबल जो हमने पहले सी एस एस में डिफाइन करा था पैडिंग के नाम से। और इसको एक बॉर्डर रेडियस भी दूंगी मैं, और इसकी बॉर्डर रेडियस ये देखिए अभी ये ऊपर ये, ये देखिए आ गया ब्लैक वाइट कलर इसके पीछे बैकग्राउंड में। अभी इसमें मार्जिन नहीं है, अभी इसे मार्जिन देते हैं टॉप से, क्योंकि अभी हमारे ये जो इनपुट टैग है इसके साथ बिल्कुल कोई गैप नहीं है, इसमें स्पेस लाते हैं इसमें। और मैंने मार्जिन दे दी टॉप से, देखिए मार्जिन आ गई। और इसे मैं एक बॉक्स शेडो दे रही हूँ ज़ीरो पिक्सल ज़ीरो पिक्सल, और इसकी थिकनेस को रखूँगी मैं टेन पिक्सल। और इसके देखिए आ गई। और इसके कलर पास कर देती हूँ इसमें zero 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 point two इसकी ओपेसिटी हो जाएगी, ठीक है, मतलब अल्फ़ा इसकी। ये देखिए आ गई हल्की सी बॉक्स शेडो इस पर आ चुकी है। अब कितना सही लग रहा है हमारा ये डिव। अब एक काम करते हैं, चलते हैं अपने स्क्रिप्ट टैग में और क्या देखते हैं हमें क्या क्या स्टाइल करना है। और देखिए अब मुझे क्या करना है, मैं ये जो पार्ट ऑफ स्पीच है ना इसको एक क्लास दे देती हूँ, part of speech, part of speech नाम से इसे क्लास दे रही हूँ, ठीक है। और अगर मैं चाहूँ ना तो ये क्लास लिस्ट में भी ऐड कर सकती हूँ इसके, लेकिन मैं यहाँ पे क्लास ऐसे ही दे सकती हूँ क्योंकि मैंने इसे बैक टेक में लिखा है तो एच टी एम एल में क्लास दे देते हैं। और मैं इसीलिए क्लास दे रही हूँ क्योंकि मैं इसे थोड़ा सा अलग से स्टाइल करना चाह रही हूँ, ठीक है। और इसे सेलेक्ट कैसे करेंगे, रिजल्ट के पी को और सेलेक्ट करेंगे क्लास पार्ट ऑफ स्पीच है जिसकी, उस, उसको ही सेलेक्ट करेंगे मतलब, ठीक है। सो हमारे पार्ट ऑफ स्पीच को सेलेक्ट करेंगे और सबसे पहले तो मैं इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर देती हूँ।
ठीक है। और टाइप कर, हाँ टेक्स्ट नहीं, मुझे फ़ॉन्ट स्टाइल करना है, तो मैं इसका फ़ॉन्ट स्टाइल नॉर्मल से हटके इटैलिक कर देती हूँ। आपने देखा होगा ना, इसे कभी सर्च करा होगा कोई वर्ड तो ऐसे पार्ट ऑफ स्पीच थोड़ा इटैलिक होता है, तो मैं वही चीज़ कर रही हूँ, ठीक है। और इसे कलर दूंगी मैं, कलर देने के लिए यूज़ करूँगी मैं ये हेक्स कोड, ठीक है। ये आ गया हमारा हेक्स कोड। और इसे मार्जिन दूंगी टॉप से टू पिक्सल की, क्योंकि बाकी सब मैं अभी पी टैग में टेन पिक्सल थी, अब ये मैंने टू पिक्सल कर दी तो वो टेन पिक्सल अप्लाई नहीं होगी, इसमें सिर्फ टू पिक्सल अप्लाई होगी, ठीक है, इसीलिए दिया मैंने। ये देखिए अब कितना सही लग रहा है मेरा वो, और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया तो ये अलग से लग रहा है, हाँ ठीक है। अब एक काम करते हैं हमारे, अब एक काम करते हैं हमारे डिव को भी, ये जो है जिसमें हमारा रीड मोर बटन है, इसको स्टाइल कर लेते हैं। रिजल्ट के डिव के ए को, ठीक है, एंकर टैग को स्टाइल करते हैं, ठीक है। और एक चीज़, ये हमारा जो रीड मोर है, इसको मैं ऐसा बटन बनाना चाह रही हूँ जो हमारा सर्च बटन था, ठीक है। तो मैंने जो स्टाइलिंग ऊपर दी होगी इस बटन को, वही स्टाइलिंग मैं इसे दे देती हूँ। स्टाइलिंग्स को रिपीट क्यों करें हम, तो वो एक काम करते हैं, यहाँ पे कॉमा लगाती हूँ मैं, और यही वाली स्टाइलिंग हमने अपने इनपुट को दी थी और इस सर्च को दी थी थोड़ी सी, तो यही स्टाइलिंग हम अपने उस वाले एंकर टैग को दे देंगे जिसमें लिखा है रीड मोर, ठीक है, क्योंकि मैं ऑलमोस्ट यही काम करना चाह रही हूँ। देखिए अभी देखिए थोड़ी सी स्टाइलिंग इसको अप्लाई हुई और बाकी थोड़ी सी चेंजेस हम कर देते हैं। एक तो देखिए इसका फ़ॉन्ट चेंज हो गया, फ़ॉन्ट साइज़ वगैरह, तो अब इसको वो चीज़ कर लेते हैं। सबसे पहले तो इसकी टेक्स्ट डेकोरेशन करेंगे नन, क्योंकि मैं नहीं चाहती इसके नीचे अंडरलाइन शो हो कोई भी, ठीक है। और इसको बैकग्राउंड कलर देंगे। बैकग्राउंड कलर हमने अपने सबमिट बटन को भी अलग से दिया था ना बाद में, तो इसको भी यहाँ पे बैकग्राउंड कलर पास कर देते हैं। और हमने इसे प्राइमरी कलर दिया था ना, ये प्राइमरी कलर आ जाएगा। और ऑब्वियसली इस पर भी ब्लू कलर तो अच्छा नहीं लगेगा, ब्लू टेक्स्ट, तो इसका कलर भी वाइट कर देते हैं। और ये देखिए आ गया। अब मैं काम करती हूँ, हमारे बटन को ऊपर से मार्जिन चाहिए ना, तो बटन को नहीं, एंकर टैग को नहीं, मैं एक काम करूँगी अपने डिव को मार्जिन दूंगी पूरे, ठीक है, टॉप से। और इसे मार्जिन देती हूँ टॉप से ट्वेंटी पिक्सल दे देते हैं, देखते हैं कैसी, हाँ ये ठीक है, okay this is fine. So अब हमारा काफ़ी सही लग रहा है, ये देखिए, ये देखिए। अब एक काम करते हैं, हमारे जो एंटोनियम्स है ना, मैं इनमें थोड़ा सा स्पेस लाती हूँ, इनको भी स्टाइल करती हूँ, ठीक है। ये जो भी एंटोनियम्स जितने भी होंगे थोड़ा सा इनको स्टाइल करते हैं। सबसे पहले तो मैं इन्हें पैडिंग दूंगी थोड़ी सी, और पैडिंग के लिए हमने पहले एक वेरिएबल बनाया था ना, उसे यूज़ करेंगे, लेकिन वो ट्वेंटी पिक्सल ज़्यादा हो जाएगी। तो एक काम करेंगे, कैलकुलेट जो प्रॉपर्टी होती है वो यूज़ करते हैं। और इसके अंदर हम पास करेंगे अपना वेरिएबल एक से, हाँ वेरिएबल, और वेरिएबल क्या था, पैडिंग, ठीक है। और इसको डिवाइड कर देंगे सिक्स से, ठीक है। ट्वेंटी पिक्सल डिवाइड बाई सिक्स उतनी पैडिंग उसको मिल जाएगी। और इसे मार्जिन भी देंगे लेफ्ट से, लेफ्ट से मैं इसे ट्वेंटी पिक्सल दे देती हूँ, जिससे मैं चाहती हूँ वो थोड़ा सा एंटोनियम से अलग शो, ठीक है। ये देखिए अब कितना सही लग रहा है ना, कितना मस्त लग रहा है हमारा ये। अब देखते हैं, ये देखिए पूरी वेबसाइट कितनी सही लग रही है हमारी। हेलो लिखा हमने, लिखते हैं कुछ और, गुड मॉर्निंग लिखते हैं, ये देखिए। और एंटोनिम्स नहीं है तो नॉट फाउंड आ गया, एग्जाम्पल भी हमारा नॉट फाउंड आ गया। अब इसे रिस्पॉन्सिव चेक करते हैं कितनी रिस्पॉन्सिव है और हमें इसमें कितना काम करना है इसे रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए। सो, ये देखिए यहाँ तक ठीक है, यहाँ तक भी इट्स फाइन, यहाँ तक ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसे और थोड़ा सा छोटा करते हैं, यहाँ तक भी ठीक है आई थिंक, यहाँ तक। इसके बाद थोड़ी बिगड़ जा रहा है देखो। सबसे पहले तो एक काम करते हैं, ये जो है इसे स्टाइल करते हैं। सबसे पहले मैं एक काम करती हूँ, लिखती हूँ अपनी मीडिया स्क्रीन और एंड मैक्स विड्थ दे दूँगी मैं, मैक्स विड्थ दूंगी मैं थ्री ट्वेंटी पिक्सल, क्योंकि उसके बाद ही मेरा ज़्यादा बुरा लग रहा है, ठीक है। तो मैक्स थ्री ट्वेंटी पिक्सल तक ही अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। सो अपने मेन फॉर्म को देते हैं सबसे पहले तो, जो हमारा फॉर्म था ना, फॉर्म हमने कैसे बनाया था, ये देखिए मेन फॉर्म था इसको। और क्योंकि मैं चाह रही हूँ ये जो बटन है ना मेरा, ये सर्च बटन, ये कॉलम में आ जाए नीचे, ठीक है। अम, इसकी वाली प्रॉपर्टीज़ हटाते हैं और लिखते हैं फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ठीक है। और अपने इस बटन को, इसमें हमने मार्जिन दी थी, याद है, लेफ्ट से इनपुट और इस बटन में गैप लाने के लिए मार्जिन दी थी लेफ्ट से, उस मार्जिन को भी रिमूव करते हैं, ठीक है। तो मैंने बटन सेलेक्ट कर लिया, मेन फॉर्म जो हमारा फॉर्म है उसके बटन को जिसका टाइप सबमिट है उसे सेलेक्ट करा और उसे मार्जिन दूंगी मैं ज़ीरो लेफ्ट से, मैं नहीं चाहती वो मार्जिन रहे। और एक काम करेंगे उसे टॉप से भी दे देंगे टेन पिक्सल की मार्जिन, जिससे वो जब कॉलम में आएगा ना तो उसे टॉप से मार्जिन मिल जाएगी थोड़ी सी। सो एक बार इसे रन करते हैं फिर से, इसे टैप करा, फॉर्मेट कर लिया, ठीक है। और ये देखिए कितना सही लग रहा है, मतलब बड़ा किया तो ये ऐसा दिख रहा है, हॉरिजॉन्टली अलाइन है हमारा बटन, और यहाँ पे देखिए वर्टिकली अलाइन हो गया। इसे ये देखिए ऊपर मार्जिन आ रही है, कितनी सही लग रही है इसकी मार्जिन, ये देखिए मतलब लिटरली कितनी सही ऐप बन गई है हमारी, ठीक है। और अब एक काम करते हैं, अम, ये हो गया हमारा, ये भी ठीक है। ओके सो यहाँ पे हमने एंटोनियम सर्च करें। मैं आप चाहते चाहती हूँ, देखिए हमने एंटोनियम सर्च करें ना, आप ऐसी सिनोनिम्स भी फैच कीजिए, ठीक है। ये कौन सा लौटाते हैं, मैं चाहती हूँ आप सिनोनिम्स भी फैच कीजिए। मैं आपको एक टास्क दे रही हूँ कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसके बाद इसको काम को कीजिए। हमने एंटोनियम्स फैच करें, आप ऐसे ही आपको सेम तरीके से सिनोनिम्स फैच करने हैं और सिनोनिम्स फैच करके आप ये अपनी जब आप बनाएंगे उसमें ये काम भी कीजिएगा। और हमें सेम चीज़ करनी है जो हमने एंटोनियम्स के लिए करी है, ठीक है। सो हमने सर्च करा हेलो, सो देखिए हमारा हेलो आ गया, ठीक है। और क्रिएट के लिए क्रिएटिविटी लिखते हैं, ये देखिए मीनिंग भी आ गया, एग्जाम्पल भी एंटोनियम्स नहीं थे तो हमारे एंटोनियम्स नहीं आए, ठीक है। अब एक काम करते हैं, जब हम सर्च कर रहे हैं देखिए तो देखिए फनी सर्च करा, एक सेकंड बाद हमारा डेटा आ रहा है, लेकिन मैं क्या चाह रही हूँ जब ये डेटा एक सेकंड का गैप जो आ रहा है ना इसमें, इस टाइम पीरियड में, इस टाइम पीरियड में मेरे यहाँ पर लिखा आ जाए कि फेचिंग डेटा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए हम ट्राई में आए, ट्राई में सबसे पहले जब हमारा ये रिस्पॉन्स और डेटा के ऊपर करना है आपको ये काम, जब तक हमारा डेटा फेच नहीं हुआ है उससे पहले, उससे पहले क्या करेंगे, हमारे डिव के इनर एच टी एम एल में लिख देंगे फैचिंग डेटा, ठीक है, ए पी ई नहीं फैचिंग डेटा लिख देंगे, जिससे जब तक हमारा रिस्पॉन्स चाहे वो एक सेकेंड बाद आए तो इतने हमें शो हो जाएगा फैचिंग डेटा, ठीक है। सो वो कितना बढ़िया यूज़र एक्सपीरियंस होता है, कितना सही लगता है, आपने ऐसा देखा होगा, आप बहुत सारी वेबसाइट्स में ऐसा ही होता है, ठीक है। सो इसे एक काम करते हैं, रन करते हैं और अब सर्च करते हैं। मैं सर्च करती हूँ लेट्स से कोडिंग, और ये देखिए आ गया फैचिंग डेटा लिखा, बिल्कुल एक सेकेंड के लिए आया था। रिफ्रेश करती हूँ फिर से दिखाती हूँ आपको, क्योंकि बहुत जल्दी हमारा डेटा आ जाता है। ये देखिए प्रोग्रामिंग सर्च करा, फैचिंग डेटा आ गया लिखा हुआ। और देखिए अगर आपको नहीं शो हुआ आप पीछे वीडियो को फिर से करके देख लेना, ठीक है। सो कितना सही यूज़र एक्सपीरियंस है इस फैचिंग डेटा से, एक लाइन ऑफ कोड से कितना सही इम्पैक्ट पड़ा, ठीक है। सो गाइस हमारी ये वीडियो हो चुकी है और इसमें हमारी ऐप पूरी कंप्लीट कर दी है हमने। सबसे पहले हमने इस ऐप को बनाया, पूरा यूआई डिज़ाइन करा, उसके बाद हमने डेटा फैच करा और हमने इसे रिस्पॉन्सिव भी बनाया है। और अगर आपको एक कोई एपीआई बेस्ड और प्रोजेक्ट चाहिए, आप चाहते हैं और प्रोजेक्ट बनाना, प्रैक्टिस करना, तो मैंने एक एपीआई बेस्ड प्रोजेक्ट और भी बनाया है जो हमारा वेदर ऐप है। Weather app using H T M L C S S JavaScript मैंने पहले बनाई थी, आप उसे भी एक्सेस कर सकते हैं, आपको उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपने अभी तक मेरे JavaScript की प्ले प्रोजेक्ट की प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं उसमें नए प्रोजेक्ट्स अपलोड करती रहती हूँ, आप उन प्रोजेक्ट्स को भी देख सकते हैं, ठीक है। और आपकी JavaScript की अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। सो, देखिए हमारी ऐप बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है, ठीक है। सो गाइस आप एक बार अगर इस ऐप को बनाएंगे और इस पर सिनोनिम्स भी एंड ऐड करने वाले हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर ज़रूर बताइए कि आपने किस किस ने ये काम करा है सिनोनिम्स ऐड करने का, ठीक है। So thank you guys for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।